Hello friends, welcome to Ssc coaching centre. दोस्तों आज की वीडियो में बात करेंगे Maths के इंपॉर्टेंट प्रश्नों की जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। देखिए क्वेश्चन यहाँ पर लिखा हुआ है, एक आदमी ने तीन सौ साठ रुपये में एक सौ चौवालीस संतरे खरीदे और दस परसेंट के लाभ से बेच दिए। उसने प्रति दर्जन संतरे किस दर से बेचे? देखिए तीन सौ साठ रुपये में एक सौ चौवालीस संतरे खरीदे थे और उसने दस परसेंट का लाभ कमा लिया एक सौ चौवालीस संतरों पर, ठीक है। लेकिन क्वेश्चन में ये पूछा गया है कि उसने प्रति दर्जन संतरे किस दर से बेचे, मतलब एक दर्जन का पूछा गया है, ठीक है दोस्तों। एक दर्जन कितने रुपए में बेचे, फिर उसके बाद दूसरे दर्जन कितने रुपए में बेचे, ठीक है दोस्तों, ये आपसे पूछा गया है। तो देखिए कितने रुपए दिए गए हैं, तीन सौ साठ रुपये। कॉस्ट प्राइस क्या है दोस्तों आपका, तीन सौ साठ रुपये दिया गया है कॉस्ट प्राइस। इसका क्या करेंगे, दस परसेंट निकाल लेंगे क्योंकि दस परसेंट के लाभ से उसने बेचे हैं। तो दस परसेंट निकालने क्या करेंगे, एक सौ दस डिवाइडेड बाई सौ करेंगे, ठीक है दोस्तों। इतनी बात समझ में आ गई। एक जीरो से एक जीरो कटा लो, एक जीरो से एक जीरो कटा लो, ग्यारह का छत्तीस का मल्टीप्लाई कर दो, ग्यारह छिक्के छियासठ हो रहा है, कैरी का छः आ जाएगा, ग्यारह तिया तैंतीस और छः कितना हो जाएगा, थर्टी नाइन। तो कितना निकल के आया दोस्तों, तीन सौ छियानवे रुपया। मतलब तीन सौ साठ रुपये में उसने एक सौ चौदह से खरीदे, ठीक है, और उस पर दस परसेंट लाभ से बेचे तो उसने तीन सौ छियानवे रुपये में बेच दिए, ठीक है दोस्तों। अब देखिए क्वेश्चन क्या कहता है, क्वेश्चन कहता है उसने प्रति दर्जन संतरे किस दर से बेचे, ठीक है दोस्तों। टोटल कितने संतरे हैं, एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस हैं दोस्तों आपके टोटल संतरे। अब देखिए एक दर्जन में कितने होते हैं, एक दर्जन में बारह होते हैं, तो बारह से कर दो डिवाइड, ठीक है, बारह से डिवाइड कर दो, कितने दर्जन है ये पता चल जाएगा। तो बारह से अब डिवाइड किया ये हो जाएगा बारह एकम बारह, दो बचेगा चौबीस हो जाएगा, बारह दूनी चौबीस। तो टोटल कितने संतरे हैं, बारह दर्जन संतरे हैं, ठीक है दोस्तों। कितने हैं टोटल, टोटल संतरे हैं दोस्तों बारह दर्जन। पूछा गया आपसे प्रति दर्जन, ठीक है दोस्तों। तो देखिए प्रति दर्जन के लिए क्या करेंगे, जो टोटल रुपए निकल के आए हैं उसमें डिवाइड दे दीजिए। कितना निकल के आया है, तीन सौ छियानवे निकल के आया है। प्रति दर्जन के हिसाब से हमें निकालना है, तो यहाँ क्या करेंगे दोस्तों, बारह से दे दीजिए डिवाइड, बारह से डिवाइड दे देंगे, आपका एक दर्जन का निकल के आ जाएगा, ठीक है दोस्तों। बारह से किसे काटा लीजिए, ये कट जाएगा आपका बारह दूनी चौबीस, बारह तीन छत्तीस, तीन बारी कट गया, फिर तीन बचेगा, बारह तीन छत्तीस, कितने बार कट गया, तैंतीस रुपया। तो एक दर्जन कितने बेचा है, एक दर्जन की क्या है दोस्तों, तैंतीस रुपये। बात समझ में आ गई दोस्तों। देखिए तीन सौ साठ रुपये में उसने एक सौ चौवालीस संतरे खरीदे और दस परसेंट लाभ पर बेच दिए। जब उसने तीन सौ तीन सौ साठ रुपये के एक सौ चौवालीस संतरे खरीद कर दस परसेंट लाभ से बेचे तो कितने बेचे, तीन सौ छियानवे रुपये में बेचे। कितने बेचे, तीन सौ छियानवे रुपये में। अब पूछा गया है कि उसने प्रति दर्जन संतरे किस दर से बेचे, एक दर्जन का पूछा गया, ठीक है दोस्तों। अब एक सौ चौवालीस को जब हमने चेक किया कितने दर्जन है, तो ये निकल के आया दोस्तों बारह दर्जन है, ठीक है दोस्तों। बारह दर्जन कितने के बराबर है, तीन सौ छियानवे के बराबर होगा। तो एक दर्जन कितना होगा, तो बारह से तीन सौ छियानवे डिवाइड दे दीजिए, आपका एक दर्जन का निकल के आ जाएगा। तो तैंतीस रुपये प्रति दर्जन के हिसाब से उसने बेचे। तो देखिए कौन सा ऑप्शन, ऑप्शन नंबर सी दोस्तों आपका सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपको बहुत ही अच्छे तरीके से समझ में आ गया होगा और एग्जाम में दोस्तों इस टाइप के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है दोस्तों, कोई भी डाउट है तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर पूछना। ठीक है दोस्तों, अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कितने समय में आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये का साधारण ब्याज आठ प्रतिशत की दर से मूलधन का छः बट्टे पच्चीसवां हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, क्या पूछा है, मूलधन का छः बट्टे पच्चीसवां। मूलधन कितना दिया गया है, मूलधन दिया गया आठ हज़ार सात सौ पचास रुपये दिया गया है। ठीक है दोस्तों, लिख लिया। मूलधन का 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 मतलब क्या होता है दोस्तों, मल्टीप्लाई। का का मतलब क्या होता है, मल्टीप्लाई होता है, तो मल्टीप्लाई कर दीजिए। ठीक है दोस्तों, अब देखिए पच्चीस से इसको पूरे को काट देंगे, कितनी बारी कट जाएगा, पच्चीस से पूरा कट जाएगा दोस्तों आपका थर्टी फाइव बारी, थर्टी फाइव और एक ये जीरो आ जाएगा, आ गया। छः का तीन सौ पचास का मल्टीप्लाई कर दो, छः का तीन सौ पचास का मल्टीप्लाई करेंगे तो दोस्तों ये कितना आ जाएगा, छः का जीरो में जीरो आ जाएगा, छः पंजे पैंतीस, छः पंजे तीस का जीरो आ जाएगा, फिर से तीन कैरी का छः तिया अठारह, तीन कितना हो जाएगा इक्कीस सौ। कितना हो गया दोस्तों, इक्कीस सौ निकल के आया। पूछा क्या गया, साधारण ब्याज आठ बजे की दर से मूलधन का हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, अब देखिए ब्याज कितना निकल के आया आपका, ब्याज बराबर क्या होता है, ब्याज बराबर होता है दोस्तों आपका मूलधन इंटू समय इंटू दर। ठीक है दोस्तों, ब्याज बराबर होता है डिवाइड में हंड्रेड। अब देखिए मूलधन कितना है, मूलधन है दोस्तों आपका आठ हज़ार सात सौ पचास रुपया है, मल्टीप्लाई समय नहीं दिया गया है, समय निकालना है, मल्टीप्लाई दर है दोस्तों आपकी आठ की, डिवाइड में रखना है दोस्तों आपको हंड्रेड। ब्याज कितना है दोस्तों, ब्याज कितना निकल के आया आपका इक्कीस सौ रुपये। तो यहाँ पर ब्याज की जगह क्या रखेंगे, इक्कीस सौ रखेंगे, क्योंकि ये हमारा फॉर्मूला है। ठीक है दोस्तों, ये हमारा फॉर्मूला। आप देखिए इसे कटा लीजिए और आपका आंसर आ जाएगा। देखिए दो से ये कट जाएगा चार बारी, दो से सौ को काट दीजिए आप, ये कट जाएगा पचास बारी। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पर एक जीरो से ये एक जीरो कैंसिल हो जाएगा। ठीक है दोस्तों, हो गया। अब देखिए पाँच से इसको डिवाइड कर दीजिए, चला जाएगा, ये कट जाएगा पूरा, पाँच से काट दीजिए, पाँच से कम पाँच, तीन बचेगा सैंतीस हो जाएगा, पाँच सत्ते पैंतीस, दो बचेगा पच्चीस हो जाएगा, पचम पच्चीस, एक सौ पचहत्तर बारी कट गया। अब एक सौ पचहत्तर का और चार का कर दीजिए मल्टीप्लाई, एक सौ पचहत्तर का चार का मल्टीप्लाई करेंगे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों चार पंजे बीस का जीरो, कैरी का दो आ जाएगा, चार सत्ते अट्ठाईस और दो तीस का जीरो, तीन आ जाएगा, चार एकम चार और तीन कितना हो गया सात। ठीक दोस्तों, कितना हो गया सात। अब देखिए यहाँ पे इक्कीस सौ है, यहाँ पर देखिए इक्कीस सौ है, इक्कीस सौ, और ये बराबर के उधर है कितना आपका सात सौ, सात सौ दो, देखिए अब ये कट जाएगा, ये जीरो से ये दो जीरो कट जाएंगे, सात तिया इक्कीस कट जाएगा। ठीक है दोस्तों, यही क्या हो जाएगा आपका आंसर हो जाएगा कितना, तीन वर्ष।
यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। आपसे देखिए क्वेश्चन में पूछा क्या गया था, कितने समय में, कितने समय में पूछा गया तो कितने समय में हो जाएगा, तीन वर्ष में हो जाएगा। यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। बस आपको ये फॉर्मूला आप लगा दीजिए, ब्याज बराबर मूलधन इंटू समय इंटू दर, बट्टा कर देना आपको सौ से। ठीक है दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये क्वेश्चन भी आपको अच्छी तरीके से समझ में आ जाएगा। ऑप्शन नंबर ए दोस्तों आपका सही हो जाएगा। कोई भी डाउट रह गया तो कमेंट बॉक्स में जरूर पूछना दोस्तों। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, एक दुकानदार अंकित मूल्य पर 10% की छूट देने के बाद भी 26% का लाभ कमाता है। यदि क्रय मूल्य चार सौ रुपये हो तो अंकित मूल्य ज्ञात करो। ठीक है दोस्तों, इस टाइप के क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। देखिए मान लीजिए अंकित मूल्य पूछा गया है तो अंकित मूल्य को दोस्तों क्या करते हैं, एक्स मान लीजिए। अंकित मूल्य को क्या मान लिया, एक्स। और आपका कॉस्ट प्राइस कितना दे रखा है, चार सौ दे रखा है। ठीक है दोस्तों, कॉस्ट प्राइस कितना दे रखा है, चार सौ। तो क्या करेंगे, चार सौ दे रखा है, चार सौ क्या क्या करेंगे, देखो यहाँ पर कितना दे रखा है, छब्बीस परसेंट लाभ कमाता है। तो चार सौ का छब्बीस परसेंट क्या हो जाएगा दोस्तों, एक सौ छब्बीस से क्या कर देंगे, मल्टीप्लाई डिवाइडेड बाई हंड्रेड। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ पर बराबर का साइन लगा लीजिए और देखिए क्या करना है, यहाँ पर देखिए पूछा गया आपको, एक दुकानदार अंकित मूल्य पर दस परसेंट की छूट देने के बाद, दस परसेंट की यहाँ पर छूट देता है तो हंड्रेड परसेंट में से दस परसेंट की छूट दे देगा, तो इसका मतलब कितने में बेच रहा है, तो यहाँ तो देखिए कॉस्ट प्राइस चार सौ है, तो यहाँ कॉस्ट प्राइस कितना मान लेंगे, एक्स मान लेंगे। ठीक है दोस्तों, कॉस्ट प्राइस कितना मान लेंगे, एक्स मान लेंगे। और कितने रुपये में बेच रहा है, यहाँ तो चार सौ का दस पर छब्बीस परसेंट है तो एक सौ छब्बीस, तो यहाँ देखिए दस परसेंट छूट दे रहा है तो कितने बेच रहा है, नब्बे में बेच रहा है। डिवाइड बाई क्या कर देंगे, हंड्रेड कर देंगे। ठीक है दोस्तों, अब देखिए यहाँ ये सौ से ये सौ कट जाएगा, कट गया, यहाँ पर इस जीरो से ये वाला जीरो कट जाएगा, कट गया, नौ से से काट लीजिए, नौ एक कम नौ होता है, तीन बचेगा छत्तीस हो जाएगा, नौ चौके छत्तीस, चौदह बारी कट गया। अब यहाँ पर ये चौदह बचा, ये चालीस बचा, चौदह का चालीस से मल्टीप्लाई करेंगे जीरो, चौदह चौका कितना हो जाता है दोस्तों, छप्पन हो जाता है। और यही क्या हो जाएगा दोस्तों, आपका आंसर हो जाएगा। अंकित मूल्य दोस्तों कितना हुआ, अंकित मूल्य हुआ पाँच सौ साठ रुपये, तो एक्स बराबर कितना हो गया, पाँच सौ साठ। यही क्या हो जाएगा दोस्तों आंसर, ऑप्शन नंबर ए आपका सही हो जाएगा। क्वेश्चन को दोस्तों देखिए फिर से समझ लीजिए, एक दुकानदार अंकित मूल्य पर दस परसेंट की छूट से बेचता है, तो देखिए अंकित मूल्य एक्स माना है, दस परसेंट की छूट से बेचेगा तो हंड्रेड परसेंट में से नब्बे पर बेच रहा है, दस की हानि कर रहा है, नब्बे, नब्बे में बेच रहा है। अब देखिए यहाँ पर चार सौ रुपये उसका क्रय मूल्य है, तो चार सौ का एक सौ छब्बीस निकालेंगे, क्योंकि छब्बीस परसेंट के लाभ से बेच रहा है तो एक सौ छब्बीस डिवाइड बाई हंड्रेड कर देंगे। तो उम्मीद करता हूँ दोस्तों इस क्वेश्चन में भी कोई डाउट नहीं बचा होगा, आप समझ के होंगे। अब देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, कोई वस्तु 25% के लाभ पर बेची जाती है, यदि विक्रय मूल्य दो गुना कर दिया जाए तो लाभ कितना होगा। ठीक है दोस्तों, तो देखिए मान लीजिए इसका कॉस्ट प्राइस हम निकाल लेते हैं, कॉस्ट प्राइस को मान लेते हैं दोस्तों हंड्रेड परसेंट, कॉस्ट प्राइस को मान लेते हैं दोस्तों का हंड्रेड परसेंट, तो इसका सेलिंग प्राइस क्या हो जाएगा दोस्तों, सेलिंग प्राइस हो जाएगा पच्चीस परसेंट का लाभ है, सौ आपका कॉस्ट प्राइस हो गया, पच्चीस परसेंट लाभ पर बेचेंगे तो कितना हो जाएगा, एक सौ पच्चीस परसेंट हो जाएगा।
ठीक है दोस्तों, अब पूछा क्या गया, दोगुना कर दिया जाए तो 125 का दोगुना कर दीजिए, मतलब दो से मल्टीप्लाई कर दीजिए, कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दोस्तों आपका 250, 250 हो गया। अब देखिए पूछा क्या गया है, तो लाभ कितना होगा। देखिए इसमें क्या है आपका 100% कॉस्ट प्राइस भी शामिल है, तो 250 में से क्या करेंगे आप अपना 100 कॉस्ट प्राइस को निकाल दीजिए। 250 में से आप अपना 100 कॉस्ट प्राइस को निकाल देंगे तो आपके पास सेलिंग प्राइस बचेगा, मतलब लाभ बचेगा। तो कितना बचेगा, 250 में से 100 को माइनस कर दिया तो 150 बचेगा। तो 150% क्या होगा दोस्तों, आपका लाभ होगा। यही क्या हो जाएगा आपका आंसर, ऑप्शन नंबर बी आपका सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों ये क्वेश्चन आपकी समझ में बहुत ही अच्छे तरीके से आ गया होगा। यदि इस टाइप का क्वेश्चन आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा तो आप उसे चुटकियों में सॉल्व कर देंगे। और देखिए इस टाइप के क्वेश्चन एग्जाम में पूछे भी जाते हैं। ठीक है दोस्तों, कोई भी डाउट है तो कमेंट बॉक्स में पूछ लेना। आप देखेंगे अगला क्वेश्चन। अगला क्वेश्चन है, दो सह अभाज्य संख्याओं का गुणनफल 117 है तो उनका एलसीएम ज्ञात करें। ठीक है दोस्तों, ऐसे क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो देखिए इसकी जो ट्रिक होती है वो मैंने पहले एक बार करा दी है, लेकिन आज फिर से बता देता हूँ। ट्रिक क्या है, पहली संख्या, पहली संख्या मल्टीप्लाई में दूसरी संख्या, दूसरी संख्या, ठीक है दोस्तों, बराबर एलसीएम मल्टीप्लाई में एचसीएफ। ठीक है दोस्तों, ये होती है आपकी ट्रिक। अब देखिए पहली संख्या इंटू दूसरी संख्या, यहाँ क्या दिया गया है, दो सह अभाज्य संख्याओं का गुणनफल। दो संख्याओं का गुणनफल दिया गया है तो पहली संख्या ये हो गई और दूसरी संख्या ये हो गई, इन दोनों का गुणनफल दिया गया है कितना, 117। तो इन दोनों की जगह क्या लिख लेंगे दोस्तों, 117 लिख लेंगे। ठीक है, इधर क्या देखा, बराबर का साइन लगा लेते हैं। एलसीएम आपको फाइंड करना है तो एलसीएम लिख लेंगे, एलसीएम लिख लिया। मल्टीप्लाई में क्या लिखना है, एचसीएफ। तो एचसीएफ दोस्तों क्या होगा, यदि आपको दो सह अभाज्य गुणनखंडों का आपको नहीं पता है कि सह अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं, ठीक है दोस्तों, तो सह अभाज्य गुणनखंड क्या होते हैं मैं आपको बता देता हूं। जिनका अंतर एक आता है उनका एचसीएफ एक आता है। जैसे कि मान लीजिए 12 दिया गया है आपको, आपसे बोला जाए उन दो संख्याओं का, दो सह अभाज्य संख्याओं का, सह अभाज्य संख्याओं का गुणनफल 12 होना चाहिए। तो कौन सी दो सह अभाज्य, देखिए यहाँ पर आप गुणनखंड करेंगे तो दो तिया छः हो जाएगा, देखिए दो छिक्के बारह हो जाएगा, दो छिक्के बारह हो जाएगा आपका। और देखिए यहाँ पर आप करेंगे चार तिया, ये भी बारह हो जाएगा। देखिए दो छिक्के बारह हो जाएगा, दो का छः का मल्टीप्लाई करें तब भी आपका बारह हो जाएगा, और चार का तीन का मल्टीप्लाई करेंगे जब भी आपका बारह हो जाएगा। तो आपका सह अभाज्य क्या है, देखिए आप क्या करेंगे, इनका अंतर करेंगे चार का तीन का तो कितना आएगा, एक आएगा, लेकिन इनका अंतर करेंगे दो का और छः का तो चार आएगा। तो सह अभाज्य दोस्तों वो होती हैं जिनका अंतर एक आता है, जिनका एच सी एफ एक आता है। तो यहाँ पर इनका एच सी एफ कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा। देखिए फिर से समझा देता हूँ, जैसे कि मान लीजिए यहाँ पर आपका बीस लिखा हुआ है, ठीक है दोस्तों, बीस लिखा हुआ है। तो यहाँ पे देखिए दस दूना बीस भी होता है, दस का मल्टीप्लाई दो से करेंगे तो भी आपको बीस मिल जाएगा। और देखिए यहाँ पर पाँच का मल्टीप्लाई, पाँच का मल्टीप्लाई छः से करेंगे तब भी आपको बीस मिल जाएगा। तो पाँच का छः का अंतर करेंगे तो एक मिलेगा, इनका एच सी एफ कितना हो गया एक, लेकिन दस का दो का करेंगे तो कितना मिलेगा, आठ मिलेगा इनका अंतर। तो जिनका अंतर एक होता है वही हमारे सह अभाज्य होते हैं, जिनका एच सी एफ कितना मिलता है, एक मिलता है। ठीक है दोस्तों, तो एच सी एफ कितना हो गया, एक हो गया। अब देखिए एल सी एम बराबर क्या हो जाएगा, एक से एक सौ सत्रह को काटेंगे तो एक सौ सत्रह बार ही कटेगा, तो एल सी एम कितना निकल के आया दोस्तों, एक सौ सत्रह ही निकल के आया है। ऑप्शन नंबर बी आपका दोस्तों सही हो जाएगा। उम्मीद करता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन को भी आप समझ गए होंगे। पहली संख्या, दूसरी संख्या इंटू एल सी एम और एच सी एफ। तो एच सी एफ क्या होता है ऐसे क्वेश्चन का, एक। जब सहभाज्य पूछा जाए तो उसका एच सी एफ हमेशा एक आएगा। ठीक है दोस्तों, तो एल सी एम बराबर क्या होगा, इसका इससे काट दीजिए, आपका एल सी एम निकल के आ जाएगा। तो उम्मीद करता हूं दोस्तों इस क्वेश्चन को भी आप बहुत अच्छे तरीके से समझ गए होंगे। यदि एग्जाम में पूछा जाएगा तो सॉल्व कर देंगे। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आया तो लाइक करें और दोस्तों में भी शेयर करें। यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर लीजिए और बेल आइकन का बटन भी दबा दीजिए दोस्तों। धन्यवाद।